हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरे चैनल फ़ायज़ एम डिज़ाइन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप भी इसी तरीके की लटकन बनाना चाहते हैं तो वीडियो में बने रहिएगा। तो आपको एक कपड़ा लेना है और कपड़ों को इस तरीके से फोल्ड कर देना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद यहाँ पर मैं दो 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 इंच के निशान लगाएंगे, टू टू इंचज़ पे। टू टू इंचज़ पे निशान लगाने के बाद हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से मिला मिलाते हुए हम इसको कट करेंगे। ये देखिए गाइस, यहाँ पे मेरी ये पट्टी कट हो चुकी है। अब हम इसमें से एक पट्टी और कट करेंगे दूसरे फ्लावर के लिए। यहाँ से मैं ये कपड़ा निकाल दूंगी और अब ये मेरा सीधा हो चुका है। अब मैं इसको भी दो इंच के करीब फोल्ड करूँगी इसी तरीके से। दो इंच ही आपको इसको फोल्ड करना है। अगर आप फूल थोड़ा छोटा बनाना चाहते हैं तो आप इसको एक इंच भी फोल्ड कर सकते हैं, एक से या डेढ़ इंच। मुझे यहाँ पर फूल बड़ा चाहिए तो मैं इसे दो इंच पे फोल्ड कर रही हूँ। और ये देखिए गाइस, ये यहाँ मेरा फोल्ड हो चुका है, कटिंग हो चुकी है। अब हम इसको सिलाई करेंगे। इसको सबसे पहले हम इसका सीधा भाग अंदर कर देंगे, उल्टा भाग ऊपर करेंगे और इसके कॉर्नरों पर सिलाई लगाएंगे। इसके जो कॉर्नर है इस पर हम सिलाई लगाएंगे। आइए मैं दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको सिलाई लगानी है। पट्टे का सीधा भाग अंदर की तरफ है और ऊपर को उल्टी तरफ आपको सिलाई लगानी है। इसी तरीके से दोनों साइड में सिलाई लगा लेनी है कॉर्नर पर। ये देखिए गाइस, इसी तरीके से आपको दोनों पट्टियों में सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए मैंने दोनों पट्टियों में सिलाई लगा ली है। दोनों पट्टी कुल मिलाकर चार कॉर्नर होते हैं तो मैंने चार कॉर्नर पर सिलाई लगा ली है। अब हम इसको सीधा करेंगे। यहाँ से मैं कैंची से इसको सीधा कर रही हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने ये चीज़ सीधे कर ली है। अब हम इस पर एक सिलाई लगाएंगे इसकी लंबाई में। ये देखिए ये जो भाग हमारा खुला हुआ है, अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे। अब हमारी पट्टियाँ सीधी हैं, उल्टी नहीं है। और ये सिलाई हम बड़ी लगाएंगे क्योंकि हमें इसको डोरा खींच के चुन देनी पड़ेगी, तो ये सिलाई हमारी कच्ची रहेगी। यहाँ हमें फुल सिलाई लगानी है, बड़ी सिलाई लगानी है यहाँ। देखिए गाइस, ये मैंने सिलाई लगा ली है और मैंने दोनों तरफ इसी से इसी तरह सिलाई लगा ली है पट्टियों पर। इसके हम डोरा खींच के इस तरीके से चुन देंगे। इसमें एक धागा खींचना है आपको, एक धागा नहीं खींचना है। एक धागा खींच के इस तरीके से खींच के इसमें चुन्नट देंगे। ये देखिए गाइस, मैंने दोनों में इसी तरीके से चुन्नट दे ली है।
अब यहाँ मैंने एक डोरी ली है, ये मैंने डोरी बनाई थी, आप भी इस तरीके की डोरी बना सकते हैं। इसमें थोड़ी मोटी ही डोरी बनाएं, बारीक ना बनाएं। और इस तरीके से इसको लंबाई में इस तरीके से करते हुए इसमें आपको एक गांठ लगा लेनी है इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको भी एक गांठ लगा लेनी है। ये हमारा इस तरीके से फूल बनकर आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पे ये पेपर लिया है और ये सवा इंच चौड़ा और सवा इंच लंबाई में है। ये चौकोर पेपर मैंने कट किया है। ये चौकोर कपड़ा लेने के बाद में हम इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे। इसका उल्टा भाग अंदर की तरफ है, सीधा भाग ऊपर है। और इसमें इस तरीके से डोरी रखते हुए यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए गाइस, यहाँ पर हमें एक सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है। अब धागा कट कर देंगे और यहाँ से ये एक्स्ट्रा डोरी और ये एक्स्ट्रा यहाँ से कपड़ा कट करेंगे ताकि ये बाहर को ना निकले। और इस तरीके से अब हम इसको सीधा कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से सीधा हो चुका है। अब हम दूसरी में भी इसी तरीके से ये लगाएंगे। और देखिए यहाँ भी मैंने ये इसी तरीके का चौकोर पेपर लिया है। ये चौकोर कपड़ा है, जितना बड़ा वो था इसी तरीके के आपको चार पीसेस कट कर लेने हैं और दोनों फ्लावर के लिए दो दो डोरियाँ बना लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसका भी एक्स्ट्रा धागा मैंने कट कर लिए थे और कपड़ा भी, और इस तरीके से इसको भी सीधा कर दिया है। तो ये हमारी डोरी कंप्लीट है। अब हम इसका फूल बनाएंगे। तो देखिए गाइस किस तरीके से आपको बनाना है। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और इस तरीके से इसको गोलाई में फोल्ड करते जाना है। ये देखिए इस तरीके से। और ये जो कॉर्नर है इसको हमें इस तरीके से इस पर रख देना है। और ये जो कॉर्नर है हमें इस तरीके से इसको इस पर रख देना है फोल्ड करते हुए। और यहाँ से इस तरीके से सुई डालनी है। अगर आप छोटा फ्लावर चाहते हैं तो और फोल्ड कर लें, मुझे यहाँ बड़ा ही चाहिए। तो इस तरीके से हम सुई की सहायता से इसको टाँक लेंगे ताकि ये खुले ना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें।
फ्रेंड्स, अगर कुछ भी समझ में आए तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो इसी तरीके से हम इस फूल को पक्का कर लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरी वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं इसी तरीके के वीडियोज़ लाती रहती हूँ सिलाई से रिलेटेड। तो ये देखिए, यहाँ पे अब हम इसको इस तरीके से इस डोरी को इसके ऊपर रख लेंगे और इसको भी इसी पर टाँक लेंगे। सुई की सहायता से अच्छे से तरीके से इसको पक्का कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं इस पर एक बटन रख रही हूँ और बटन को भी मैं इसी पर तरीके से इस पर टाँक लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको टाँक लेना है। ये देखिए, ये टक्कर कुछ इस तरीके से लगेगा। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ये देखिए, मैंने दूसरा फूल भी इस तरीके से तैयार कर लिया था। ये दोनों इस तरीके से लग रहे हैं। अगर कुछ समझ में ना आया हो तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।